अस्सलाम वालेकुम 9th class. आज हमने जो टॉपिक पढ़ना है वो है Photosynthesis और Respiration का डिफरेंस। हम मैकेनिज्म पढ़ने वाले हैं, लेकिन इससे पहले हम इसका थोड़ा सा एक मेजर सा डिफरेंस कर लें, क्योंकि ये रिलेट करता है इस टॉपिक को बहुत डीपली। सबसे पहले तो हम देखते हैं कि Photosynthesis की इक्वेशन क्या है। Photosynthesis में हम बेसिकली 6 कार्बन डाइऑक्साइड के मॉलिक्यूल 6 ही वाटर मॉलिक्यूल की प्रेजेंस में Photosynthesis में क्या होता है, 6 कार्बन डाइऑक्साइड के मॉलिक्यूल 6 वाटर के मॉलिक्यूल से रिएक्शन करते हैं सनलाइट की मौजूदगी में और क्लोरोफिल की मौजूदगी में, और उसके नतीजे में जो प्रोडक्ट बनता है वो बनता है ग्लूकोज C six H twelve O six और साथ बनता है ऑक्सीजन। इस रिएक्शन को लिखने का मेरा मकसद ये है कि हम कंपैरिजन कर रहे हैं तो हमें पता होना चाहिए कि इक्वेशन में हो क्या रहा है। सबसे पहले यहाँ पर हम देखेंगे कि इसमें कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो कन्वर्ट हो रहा है ग्लूकोज में। कार्बन डाइऑक्साइड के मॉलिक्यूल में हाइड्रोजन ऐड हो रहा है, तो ऐसा प्रोसेस जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड, अ, ग्लूकोज में कन्वर्ट होता है, क्योंकि इसमें हाइड्रोजन ऐड हो रहा है, तो ये क्या होगा? देखें, ऑक्सीडेशन और रिडक्शन को इन टर्म ऑफ हाइड्रोजन अगर हम देखें तो हमें पता चलता है कि हाइड्रोजन की एडिशन को हम नाम देते हैं रिडक्शन। तो मैं यहाँ लिख सकती हूँ कि ये रिडक्शन हो रही है, क्योंकि इस कार्बन और ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल में एक नई चीज़ आके ऐड हुई है जो कि हाइड्रोजन है। अगर किसी मॉलिक्यूल में हाइड्रोजन ऐड हो तो ऐसे प्रोसेस को रिडक्शन कहते हैं। Photosynthesis में कार्बन डाइऑक्साइड ग्लूकोज में कन्वर्ट हो रहा है, this is reduction. Carbon dioxide की ग्लूकोज में रिडक्शन हो रही है। जबकि Respiration में अगर हम देखें तो Respiration बिल्कुल इसके ऑपोजिट प्रोसेस है। उसमें C six H twelve O six glucose का एक मॉलिक्यूल 6 ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल की प्रेजेंस में बर्न होता है। सबसे इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट जो इसके नतीजे में बनता है वो है एनर्जी। और आपको भी पता है एनर्जी किस फॉर्म में बनती है, एनर्जी एटीपी की फॉर्म में बनती है, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। उसके साथ यहाँ पर एक जो चीज़ बनती है वो क्या बनती है, इसमें कार्बन डाइऑक्साइड बनती है और साथ क्या बनता है, वाटर बनता है। बिल्कुल आप देखेंगे कि ये वाली इक्वेशन और ये वाली इक्वेशन एक दूसरे के ऑपोजिट हैं। जो इस इक्वेशन के प्रोडक्ट हैं वो इस इक्वेशन के रिएक्टेंट्स हैं और जो इसके प्रोडक्ट्स हैं वो इसके रिएक्टेंट्स हैं। अब इसमें क्या हो रहा है, इसमें ये जो ग्लूकोज का मॉलिक्यूल है ये कन्वर्ट हो रहा है कार्बन डाइऑक्साइड में, इसमें से हाइड्रोजन गायब हो रही है, तो loss of hydrogen is called oxidation. यहाँ क्या हो रही है, ऑक्सीडेशन हो रही है। तो हम आसान अल्फाज में कभी-कभी आपने एक टर्म सुनी होगी, Respiration में ग्लूकोज की ऑक्सीडेशन होती है। ऑक्सीडेशन क्या होती है, ये ग्लूकोज में से हाइड्रोजन का निकल जाने के बाद उसका कार्बन डाइऑक्साइड में कन्वर्ट हो जाना is called oxidation, क्योंकि इसमें हाइड्रोजन लॉस हो रहा है। ये तो एक जनरल सी हमारी बात है। यहाँ पर अगर आप गौर से देखें, यहाँ सनलाइट यूज हो रही है, समझ आ रही है? यहाँ क्या यूज हो रहा है, सोलर लाइट यूज हो रही है या लाइट यूज हो रही है। इधर लाइट एनर्जी यूज हो रही है। आपको पता होना चाहिए कि लाइट क्या है, बेसिकली लाइट एनर्जी की ही तो फॉर्म है। सोलर लाइट यूज हो रही है, सनलाइट यूज हो रही है, लेकिन यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ कोई लाइट यूज नहीं हो रही। यहाँ पे तो एनर्जी प्रोड्यूस हो रही है, लेकिन वो किस फॉर्म में हो रही है, वो एटीपी की फॉर्म में हो रही है। यहाँ क्या होगा, यहाँ क्या हो रहा है, लाइट एनर्जी कन्वर्ट हो रही है एटीपी की फॉर्म में। लास्ट टाइम जो मैंने आपको लेक्चर दिया था उसमें मैंने आपको एक्सप्लेन किया था कि हमारी बॉडी के अंदर एक बैंक है, इस बैंक के अंदर एनर्जी जो होती है वो स्टोर हो जाती है और ज़रूरत पड़ने पर हमें प्रोवाइड की जाती है। जबकि Photosynthesis के अंदर सनलाइट को यूज़ करके हम सनलाइट को यूज़ करके क्या बनाते हैं, इसके अंदर हम ग्लूकोज बनाते हैं, फूड बनाते हैं, फूड की फॉर्म में ग्लूकोज की फॉर्म में एनर्जी स्टोर करते हैं। जबकि इसके केस में हम जो लाइट स्टोर एनर्जी को, जिसे हमने ग्लूकोज में कन्वर्ट किया था, जिसे Photosynthesis ने ग्लूकोज में कन्वर्ट किया था, उसको कन्वर्ट कर देते हैं केमिकल एनर्जी में एटीपी की फॉर्म में। हमारे पास एक टर्म आती है एनाबॉलिज्म, ये एक एनाबॉलिक रिएक्शन है। और अगर हम Respiration को देखें तो ये एक कैटाबॉलिक रिएक्शन है। एनाबॉलिक का मतलब है छोटी चीज़ों का, छोटे मॉलिक्यूल्स का मिलके बड़े मॉलिक्यूल्स का बनना। अब आप कंपैरेटिवली देखें तो कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर जो है वो छोटे मॉलिक्यूल्स हैं, क्योंकि इनमें नंबर ऑफ एटम्स आपको नजर आ रहा होगा कि कम है, लेकिन ये जो ग्लूकोज है ये इनके कंपैरिजन में बड़ा मॉलिक्यूल है। तो छोटे मॉलिक्यूल्स आपस में मिलके बड़े मॉलिक्यूल बना रहे हैं, इसलिए हम इसे कहते हैं एनाबॉलिक रिएक्शन। Photosynthesis एक एनाबॉलिक रिएक्शन है, जबकि Respiration एक कैटाबॉलिक रिएक्शन है। क्यों कैटाबॉलिक रिएक्शन है? क्योंकि इसमें बड़ा मॉलिक्यूल कट होके छोटे मॉलिक्यूल्स बना रहा है।
Photosynthesis और Respiration को जनरल हम क्या कहेंगे कि Photosynthesis में एनर्जी यूज हो रही है, ऐसा प्रोसेस जिसमें एनर्जी यूज होती है उसे हम कहते हैं एंडरगोनिक प्रोसेस या एंडरगोनिक रिएक्शन। ऐसे रिएक्शन जिनमें एनर्जी यूज हो रही है, यहाँ एनर्जी सनलाइट की फॉर्म में यूज हो रही है। अगर हम देखें तो सनलाइट जिसे हम सोलर एनर्जी कहते हैं वो भी बेसिकली एनर्जी है और यहाँ एनर्जी यूज हो रही है। Photosynthesis एक एंडरगोनिक रिएक्शन है, इसमें एनर्जी यूज हो रही है, जबकि Respiration में एनर्जी बन रही है, तो ये कौन सा रिएक्शन है? ये एक्सरगोनिक रिएक्शन है। समझ आ रहा है कुछ आप लोगों को? अब देखें, यहाँ एनर्जी यूज हो रही है, एंडरगोनिक सिस्टम में एनर्जी का एंटर होना, जबकि एक्सर का मतलब होता है एग्जिट करना, निकलना। यहाँ एनर्जी निकल रही है, बन रही है। दूसरी बात, यहाँ जो है वो सनलाइट एनर्जी को यूज किया जाता है और उसके नतीजे में प्रोडक्ट क्या बनाया जाता है? ग्लूकोज बनाया जाता है, कोई भी फूड बनाया जाता है, ठीक है। जबकि यहाँ पर क्या होता है, वो लाइट स्टोर्ड एनर्जी किसकी फॉर्म में है? किसकी फॉर्म में है लाइट स्टोर्ड एनर्जी? यहाँ पर ग्लूकोज की फॉर्म में है। ये ग्लूकोज जो होता है इसको कन्वर्ट किया जाता है केमिकल एनर्जी में, एटीपी की फॉर्म में, बॉन्ड फॉर्म में एनर्जी इसमें स्टोर की जाती है। और मैंने आपको, अ, लास्ट लेक्चर में बताया था कि एटीपी जो है वो हमारी बॉडी के बैंक की तरह एक्ट करते हैं। हम इसमें एनर्जी रखवा देते हैं और ज़रूरत पड़ने पर यहाँ से एनर्जी निकाल लेते हैं। फिर मैंने यहाँ टर्म यूज़ की कि ये एक एनाबॉलिक Photosynthesis एक एनाबॉलिक रिएक्शन है। एना कहते हैं एडिशन को। छोटे मॉलिक्यूल्स मिलके बड़े मॉलिक्यूल बनाते हैं तो ऐसे रिएक्शन को एनाबॉलिक रिएक्शन कहते हैं, ठीक है। और अगर बड़े मॉलिक्यूल टूट के छोटे मॉलिक्यूल्स बनाते हैं तो ऐसे रिएक्शन को कैटाबॉलिक रिएक्शन कहते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि Photosynthesis एक सेल में कहाँ पे हो रहा होगा, तो ये एक सेल में हो रहा होता है क्लोरोप्लास्ट में। ये एक ऑर्गेनेली है और यहाँ पर Photosynthesis होता है। और ये मैं डिटेल में आपको टॉपिक पढ़ा चुकी हूँ Photosynthesis के टॉपिक में कि ये क्लोरोप्लास्ट में होता है, वहाँ कौ-, किस तरह से लाइट ट्रैप किया जाता है, क्या क्या प्रोसेस होते हैं, ईटीसी वो आपको पढ़ा चुकी हूँ। अगर आपको, अ, मज़ीद डिटेल से देखना है तो आप मेरे चैनल पर ये मज़ीद वीडियोस हैं, वहाँ से देख सकते हैं। Respiration कहाँ पे होता है, तो अभी, अभी आपको पता होना चाहिए कि Respiration दो ऑर्गेनेलीज में होता है। नंबर वन ये होता है साइटोप्लाज्म में और दूसरा ये कहाँ पर होता है? ये होता है माइटोकॉन्ड्रिया में, ठीक है। शायद आपको याद हो लास्ट वीडियो में मैंने ये बात एक्सप्लेन की थी कि बहुत सारे हमारे पास ऐसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं जिनमें माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होता, जिसकी वजह से उनके अंदर दो स्टेप नहीं हो पाते, जिन्हें हम क्रेब्स साइकिल और इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन कहते हैं। तो वहाँ सिर्फ साइटोप्लाज्म की प्रेजेंस में एक ही प्रोसेस हो पाता है जिसे हम ग्लाइकोलिसिस कहते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है क्या Photosynthesis तमाम लिविंग ऑर्गेनिज्म में होता है? जी बिल्कुल नहीं होता ऐसा। Photosynthesis भी बहुत सिलेक्टिव ऑर्गेनिजम्स में होता है। कैसे Photosynthesis सिलेक्टिव होता है? ये होता है ऑल प्लांट्स में, तमाम पौधे Photosynthesis करके अपनी फूड बनाते हैं। आप देखिए पौधों पे एप्पल लगता है, बनाना लग रहा है, सब्जियां जो हैं ये सारे क्या हैं? हमारे लिए प्लांट्स हैं, ये सारे प्लांट्स हैं। तमाम प्लांट्स अपना फूड खुद बनाते हैं, तो ऑल प्लांट्स Photosynthesis करते हैं। उसके अलावा ऑल एल्जी भी Photosynthesis करते हैं। साइंटिस्ट कहते हैं कि अगर, अगर हमारी ज़मीन पर पौधे ना भी हों तो Photosynthesis जो है वो हमारी ज़मीन की 70% एल्जी कर रही है। तो ऑल एल्जी के अंदर ये एबिलिटी है, तमाम प्लांट्स के अंदर ये एबिलिटी है, और कुछ सिलेक्टिव बैक्टीरिया के अंदर, सम बैक्टीरिया के अंदर ये एबिलिटी है कि वो Photosynthesis करते हैं। सारे बैक्टीरिया Photosynthesis नहीं करते हैं। समझ आ रहा है आप लोगों को कि तमाम प्लांट्स, तमाम एल्जी और सम बैक्टीरिया जो हैं वो Photosynthesis करते हैं। इसके अलावा ना ह्यूमंस करते हैं, ना एनिमल्स करते हैं, ना प्रोटोजोअन करते हैं, ठीक है। हाँ, ये सारे जो जानदार हैं ना, ये हम लोग इन्हीं पे डिपेंड करते हैं। सारी Photosynthesis इन्हीं तीनों ने करनी है। तमाम बैक्टीरिया पे Photosynthesis नहीं करते। जो बैक्टीरिया Photosynthesis करते हैं हम उन्हें कहते हैं फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया। अब Respiration कौन करता है? Respiration तमाम लिविंग ऑर्गेनिज्म करते हैं, तमाम लिविंग ऑर्गेनिज्म। समझ रहे हैं इसका क्या मतलब है? देखें, एक तो बात हमें पता है कि इसमें एनर्जी बनती है, और ये जो चीज़ है ना, इसके बगैर कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म सर्वाइव नहीं कर पाता। It's very important part of every living organism. Her living organism को काम करने के लिए, चलने फिरने, बात करने के लिए, मैंने आपको एग्जांपल दी कि पलकें झपकने के लिए भी एनर्जी चाहिए, तो वो एनर्जी कहाँ से आती है? वो एनर्जी Respiration के प्रोसेस से आती है। ताहम तमाम लिविंग ऑर्गेनिज्म को Respiration करना ज़रूरी है जिंदा रहने के लिए, चाहे वो इंसान हो, चाहे वो कोई जानवर हो, चाहे वो कोई प्लांट हो, चाहे वो मक्खियाँ हों, मच्छर हों, बैक्टीरिया हो, जर्म्स हो, वायरस हो, each and every organism that is living must do respiration. हर वो लिविंग ऑर्गेनिज्म जिसके पास जिंदगी है, जिसे हम लिविंग कहते हैं, उसको Respiration करना ज़रूरी है, उसे एनर्जी चाहिए। जबकि Photosynthesis जो है वो सिर्फ प्लांट्स करते हैं, जबकि Photosynthesis सिर्फ प्लांट्स करते हैं, एल्जी करते हैं और कुछ बैक्टीरिया करते हैं, बाकी कोई नहीं करता। तो हमारा ये कंपैरिजन करने का मकसद ये था कि हमने जो लास्ट टाइम टॉपिक पढ़ा हम उसको वाइंड अप करें, ठीक है, उसको, उस टॉपिक को क्लोज करें। क्लोज करने का मकसद ये है कि आप इन दोनों का डिफरेंस देखें। Photosynthesis में कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर मिलके सनलाइट की मौजूदगी में और क्लोरोफिल की मौजूदगी में ग्लूकोज और ऑक्सीजन बनाते हैं। ये कौन से लिविंग ऑर्गेनिज्म करते हैं? तमाम प्लांट्स, तमाम एल्जी, कुछ बैक्टीरिया। अच्छा, ये फिर कहाँ पे होता है? ये सेल के एक स्पेशल ऑर्गेनेली में प्रोसेस हो रहा होता है, उसे कहते हैं क्लोरोप्लास्ट। चूंकि इस प्रोसेस में एनर्जी यूज हो रही है तो इसे हम कहते हैं एंडरगोनिक रिएक्शन। ऐसे रिएक्शन जिनमें एनर्जी यूटिलाइज हो रही है। ऐसे रिएक्शन जिनमें छोटे मॉलिक्यूल्स मिलके बड़े मॉलिक्यूल्स बनाते हैं, इनके लिए हम टर्म यूज करते हैं कि ऐसे रिएक्शन एनाबॉलिक रिएक्शंस हैं, क्योंकि इसमें एनाबॉलिज्म हो रही है। एना मतलब एडिशन, छोटे मॉलिक्यूल्स ऐड होके बड़े मॉलिक्यूल्स बना रहे हैं। यहाँ मैंने एक और टर्म आपको समझाने की कोशिश की कि Photosynthesis में कार्बन डाइऑक्साइड की रिडक्शन होके ग्लूकोज बनता है, ठीक है। Photosynthesis को बहुत सारी टर्म से पुकारा जाता है, जिनमें से एक ये डिफाइन भी किया जाता है कि Photosynthesis is the reduction of carbon dioxide into glucose. ये कहाँ पर होता है, इसका क्या मकसद है? इसका मकसद क्या है कि इससे फूड बनाया जाता है। मैंने आपको कल भी बताया था डिटेल से, मैंने लास्ट टाइम जब आपको पढ़ाया तो उसमें बताया था कि Photosynthesis जो है वो हमारा फूड मेकिंग प्रोसेस है, जबकि Respiration एनर्जी मेकिंग प्रोसेस है। Respiration में क्या होता है, ग्लूकोज और ऑक्सीजन मिलते हैं और एनर्जी और कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर बनाते हैं। इसमें एनर्जी बन रही है, ठीक है, तो ये ऐसा रिएक्शन है जिसमें एनर्जी बन रही है, इसे कहते हैं एक्सरगोनिक रिएक्शन। ऐसे रिएक्शन जिनमें एनर्जी बनती है और सिस्टम से आउट हो जाती है उसे कहते हैं एक्सरगोनिक रिएक्शन। एनर्जी जो होती है वो हमेशा एटीपी की फॉर्म में बनती है। What is ATP? ATP is adenosine triphosphate. इसमें ये जो फॉस्फेट अटैच होते हैं इनके अंदर एनर्जी स्टोर होती है उस बॉन्ड के अंदर। तो बात यहाँ पर यह हो रही है कि ये रिएक्शंस किन लिविंग ऑर्गेनिज्म में होते हैं? ये तमाम लिविंग ऑर्गेनिज्म जिंदा है ना अगर कोई चीज़, तो उसके हर सेल में Respiration होना ज़रूरी है। Respiration हो रही है तो एनर्जी बन रही है, एनर्जी बन रही है तो आप एक्टिविटी कर रहे हैं। Respiration में एक ग्लूकोज से कार्बन डाइऑक्साइड बनता है, यानी इसमें हाइड्रोजन लॉस होता है और लॉस ऑफ हाइड्रोजन को ऑक्सीडेशन कहते हैं, लिहाजा हम Respiration को कहते हैं Oxidation of glucose into carbon dioxide, इसमें लॉस हो रहा है ना हाइड्रोजन का, तो हम कहते हैं Respiration में ग्लूकोज की ऑक्सीडेशन होता है और वो कन्वर्ट हो जाता है कार्बन डाइऑक्साइड में। ये प्रोसेस तमाम लिविंग ऑर्गेनिज्म में हो रहा होता है। तो ये कहाँ पर हो रहा होता है? ये जो है वो हर सेल के साइटोप्लाज्म और माइटोकॉन्ड्रिया में हो रहा होता है, ठीक है। लाइट स्टोर्ड रिएक्शन है, इसमें, इसमें इस रिएक्शन में क्या होता है कि जो स्टोर्ड एनर्जी थी ग्लूकोज की उसको कन्वर्ट किया जाता है बैंक में। वो बैंक क्या है हमारी बॉडी का? एटीपी, उसमें एनर्जी स्टोर हो जाती है। ये कैटाबॉलिक रिएक्शन है Respiration, क्योंकि इसमें ये जो लार्ज मॉलिक्यूल है ये टूट के छोटे मॉलिक्यूल्स बना रहा है, तो ऐसे रिएक्शन को कहते हैं कैटाबॉलिक, जिसमें कटिंग हो जाए, मेगा मॉलिक्यूल्स छोटे मॉलिक्यूल्स में कन्वर्ट हो जाएं, इन्हें कहेंगे कैटाबॉलिक रिएक्शंस।